Hello everyone, welcome to the tech Yatra. My name is Nishant और आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं कि SQL Server में Row Number function क्या होता है एंड then हम उसे कैसे यूज़ करते हैं। सो लेट स्टार्ट. मैंने आज की वीडियो के लिए कुछ क्वेश्चंस फिगर आउट किए हैं जिनको मैं वन बाय वन इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन है कि SQL Server में Row Number function क्या होता है। तो row number function SQL Server 2005 में इंट्रोड्यूस किया गया था। ये SQL Server का एक इनबिल्ट फंक्शन है जो क्या काम करता है, आपके रिजल्ट सेट के अंदर जितने भी पार्टीशन होते हैं उन सब पार्टीशन की हर एक रो के लिए एक सीक्वेंशियल इंटीजर नंबर को असाइन करता है। जो Row Number होगा वो हर एक पार्टीशन के लिए हमेशा वन से स्टार्ट होगा और हर एक नेक्स्ट रो के लिए ये नंबर वन से इंक्रीज हो जाएगा विद इन ईच पार्टीशन। आप यहाँ पे Row Number का syntax को देख सकते हैं। तो row number then over close and then उसके अंदर हम partition by and then order by clause को यूज करते हैं। तो अब इसको डिटेल में समझ लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं partition by वैल्यू एक्सप्रेशन। जो partition by क्लोज होता है वो ऑप्शनल होता है and then partition by clause का जो मेन यूज होता है वो ये होता है कि फ्रॉम क्लोज के थ्रू जो आपका रिजल्ट सेट जनरेट होता है उसको हम मल्टी पार्ट मल्टीपल पार्टीशंस में डिवाइड कर पाए एंड then हर एक पार्टीशन पे हम Row Number जो फंक्शन होता है उसको अप्लाई कर पाए। वैल्यू एक्सप्रेशन स्पेसिफाई करता है उस कॉलम को जिसके द्वारा हम अपने डेटा सेट को पार्टीशन करने वाले हैं। एंड मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी कि यह टोटली ऑप्शनल होता है। अगर आप partition by क्लोज को स्पेसिफाई नहीं करते तो जो Row Number function है वो क्या काम करेगा, जो कंप्लीट डेटा सेट है उसको एज ए सिंगल ग्रुप या सिंगल पार्टीशन लेके चलेगा और हर एक रो के लिए एक नंबर को जनरेट कर देगा। अब बात कर लेते हैं order by क्लोज की। तो order by क्लोज जो होता है वो रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। And basically order by clause का ये यूज होता है कि वो उस सीक्वेंस को डिफाइन करता है जिस सीक्वेंस में हर एक रो के लिए Row Number यूनिक वैल्यू को जनरेट करता है। नोट मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जो partition by क्लोज है अगर आप उसको यूज नहीं करते हैं तो Row Number क्या काम करेगा, पूरे कंप्लीट डेटा को एक सिंगल ग्रुप मान के चलेगा और हर एक रो के लिए एक नंबर को जनरेट करेगा। अब हम क्या काम कर लेते हैं, Row Number function को SQL Server में एक बार समझ लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या काम किया, जो मेरा डेटा था, ठीक है, आपको पता है मेरे पास एक एम्प्लॉयज टेबल थी, मैं आपको एम्प्लॉय टेबल दिखा देता हूँ जिसमें आईडी एक प्राइमरी की है, then first name, last name, salary, gender, city and department, ठीक है। फिर मैंने इस टेबल में कुछ रिकॉर्ड को इंसर्ट किया हुआ था, ठीक है। अब मैं क्या काम करता हूँ, इस टेबल पे ये क्वेरी को परफॉर्म करता हूँ।
सॉरी, जो मैंने आपको एम्प्लॉयज़ टेबल बनाई वो वो नहीं है, वो ये वाली है, ID, name, department and salary. उसमें सिर्फ यही चार कॉलम थे। एंड then ये मैंने यहाँ पे उसमें डेटा इंसर्ट किया हुआ था, ठीक है। अब उस क्वेरी को समझते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या काम किया, सिलेक्ट क्लोज में ले लिया name, department and salary. Salary के बाद मैंने क्या काम किया, Row Number function को अप्लाई किया एंड then over close के बाद मैंने पैरेंथेसिस में दे दिया ऑर्डर बाय डिपार्टमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, जो मेरा डेटा था उसको मैंने किसी भी कॉलम से पार्टीशन नहीं किया, तो partition by क्लोज का मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया, ठीक है। एंड then जो भी एक नंबर जनरेट होगा उस कॉलम को मैंने क्या नाम दे दिया, Row Number फ्रॉम एम्प्लॉयज। तो अब मैं इसको रन करके दिखाता हूँ। तो देखिएगा इस डेटा में टोटल मेरे पास ट्वेल्व रोज थी और उसने क्या काम किया, हर एक रो को एक नंबर असाइन कर दिया, देखिएगा। और मैंने क्या काम किया था, इस डेटा को डिपार्टमेंट से असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट किया था, ठीक है। तो देखिएगा डेटा जो आया वो डिपार्टमेंट वाइज आया, पहले एचआर, फिर आईटी एंड then फिर पेरोल, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया था कि जब हम Row Number function को बिना partition by के यूज़ करते हैं, तो जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल में दिखाया कि अगर आप partition by क्लोज जो कि ऑप्शनल होता है उसको यूज़ नहीं करते तो Row Number function पूरे रिजल्ट सेट को एक सिंगल ग्रुप की तरह लेगा और Row Number function हर एक रो के लिए एक consecutive number consecutive consecutive sequence generate कर देगा जो एक से स्टार्ट होगा और हर एक नंबर के लिए एक से इंक्रीज हो जाएगा। अब हमारे रिजल्ट सेट में बारह रोज थी तो उसने बारह ही नंबर जनरेट कर दिया। ऑर्डर बाय क्लोज यूज करना मैंडेटरी होता है, तो हमने डेटा को ऑर्डर बाय किया था डिपार्टमेंट से, तो जो डेटा शॉर्ट होके आया वो मेरा डिपार्टमेंट से ही शॉर्ट होके आया। अब बात कर लेते हैं कि अगर हम क्वेरी में ऑर्डर बाय क्लोज का भी यूज ना करें तो उस केस में ये हमें एरर आ जाएगी, क्योंकि जो ऑर्डर बाय क्लोज होता है वो मैंडेटरी होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ऑर्डर बाय क्लोज तो हमें यूज करना ही पड़ेगा। तो आप देख लेंगे कि Row Number जो होता है वो must have an over clause with order by, तो Row Number function के साथ एटलीस्ट एक ओवर और एक ऑर्डर बाय क्लोज होगा ही होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं row number function with partition by clause. तो इस केस में हम क्या काम करने वाले हैं, जो Row Number function होगा उसको partition by क्लोज के साथ यूज करेंगे, ठीक है। तो हम क्या काम करेंगे, partition by के साथ किसी एक कॉलम का नाम स्पेसिफाई कर देंगे जिससे हमारा डेटा जो है वो पार्टीशन बना देगा, ठीक है। एंड then हम क्या काम करेंगे, मल्टीपल पार्टीशन के लिए जो Row Number function है वो क्या काम करेगा, एक Row Number या एक कंसेक्यूटिव सीक्वेंस नंबर जनरेट कर देगा जो हर एक पार्टीशन में वन से स्टार्ट होगा एंड then हर एक बार एक इंक्रीज हो जाएगा। जब भी वो दूसरे पार्टीशन के लिए नंबर जनरेट करने जाएगा फिर वो हमेशा वन से करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया है, जो मैं अभी आपको एग्जाम्पल दिखाने वाला हूँ, वहाँ पे मैंने partition by क्लोज में डिपार्टमेंट यूज़ किया है। डिपार्टमेंट कॉलम से मैं उस डेटा को पार्टीशन करूँगा और order by क्लोज में मैंने नेम यूज़ किया। मतलब जो मेरा डेटा होगा वो पार्टीशन तो करेगा डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, बट जो डेटा को शॉर्ट करेगा हर एक पार्टीशन में वो करेगा नेम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिखाने वाला हूँ। एग्जाम्पल से पहले मैं आपको यहाँ पे डिटेल में समझा देता हूँ, ठीक है। तो ये एक पिक्चर है कि कैसे काम करने वाला है। ये वो क्वेरी होगी, मैंने यहाँ पे name, department and salary select किया। उसके बाद मैंने Row Number function को यूज़ किया ओवर क्लोज के साथ, एंड then मैंने partition by में दे दिया डिपार्टमेंट, order by में दे दिया नेम, एंड then फिर जो भी नंबर जनरेट होगा उसको मैंने क्या नाम दे दिया, अलायस दे दिया Row Number फ्रॉम एम्प्लॉयज़, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अब देखिएगा क्या हुआ, मेरे यहाँ पे तीन डेटा सेट बन गया, मतलब एक, एक ही डेटा सेट में मेरे तीन पार्टीशन बन गए, ठीक है। तो पहला पार्टीशन जो होता वो क्या हुआ, वो एचआर के लिए था। किसके लिए था? एचआर। एचआर एक डिपार्टमेंट था। अब एचआर डिपार्टमेंट में मेरे कितने थे, चार एम्प्लॉयज थे, ठीक है। तो उसने क्या काम किया, पहले चारों को नेम से शॉर्ट कर दिया। सबसे पहले मार्शल, एम आया, फिर आर, फिर एस, फिर टी, ठीक है। एंड then उस डिपार्टमेंट में चारों बंदों के, uh, के डेटा को नेम से शॉर्ट करने के बाद उसने उनको एक नंबर असाइन कर दिया। तो पहली रो के लिए नंबर कहाँ से स्टार्ट हुआ, वन से। दूसरी रो के लिए फिर वो वन से इंक्रीज हो गया, तीसरी रो के लिए फिर से वन से इंक्रीज हो गया, एंड then फिर सेम चौथी रो के लिए भी वो वन से इंक्रीज हो गया, ठीक है। तो क्योंकि चार ही नंबर रोज थी इसलिए उसने वन से लेके फोर तक एक Row Number उनके लिए जनरेट कर दिया। अब देखिएगा उसके बाद जो दूसरा डिपार्टमेंट होता है वो होता है आईटी। क्या था वो? आईटी, ठीक है। तो उसने क्या काम किया, दूसरे डिपार्टमेंट के लिए भी एक पार्टीशन बना दिया, एंड then उसमें भी सेम चार ही रो थी, ठीक है। उन चारों को भी जो एम्प्लॉय के डेटा था उसको भी उसने एम्प्लॉय नेम से शॉर्ट कर दिया। पहले डेविड, फिर जेम्स, फिर पाम एंड फिर स्मिथ, एंड then उनको भी उसने एक फिर से एक क्या काम किया, जो Row Number था वो जनरेट जनरेट करके असाइन कर दिया वन टू थ्री फोर। ध्यान दीजिए जब भी वो एक पार्टीशन से दूसरे पार्टीशन पे मूव करेगा तो Row Number हमेशा वन से रीसेट हो जाता है। इसका मतलब फिर हर एक दूसरे पार्टीशन के लिए वो वन से सीक्वेंस नंबर को जनरेट करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये डेटा समझ में आया होगा, ठीक है। तो हम क्या काम कर लेते हैं, इसके एग्जाम्पल को भी देख लेते हैं, ठीक है। तो ये उसका एग्जाम्पल था कि हम कैसे Row Number function को partition by क्लोज के साथ यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं एक बार फिर से आपको जो मेरी ये क्वेरी है एम्प्लॉयज़ टेबल जो टेबल है उसका डेटा भी दिखा देता हूँ। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम एम्प्लॉयज़, ठीक है। तो इसमें मेरे पास बारह रोज़ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। And then ID, name, department and salary, ठीक है। अब मेरे को क्या काम करना था, डिपार्टमेंट वाइज डेटा को पार्टीशन कर देना और हर एक पार्टीशन के लिए नंबर को जनरेट कर देना। तो यहाँ पे देखिएगा वही name, then department, then salary, फिर Row Number, ये कॉलम वो जो मेरे को सिलेक्ट क्लोज में चाहिए, ठीक है, काइंड ऑफ प्रोजेक्शन आप इसको मान सकते हैं, ठीक है। फिर Row Number हो गया, ठीक है। फिर ओवर, इसका मतलब Row Number जो है वो, अ, ओवर के अंदर जो भी, अ, मैं काम कर रहा हूँ उस पर वो अप्लाई होगा, ठीक है। फिर partition by, अगर मैंने पार्टीशन यूज़ किया तो डिपार्टमेंट, जितने डिपार्टमेंट ने उतने पार्टीशन बन जाएंगे। तो तीन डिफरेंट, अ, डिपार्टमेंट थे, IT, payroll and HR, तो तीन मेरे यहाँ पे पार्टीशन बन जाने वाले हैं। फिर ऑर्डर बाय नेम, इसका मतलब हर एक पार्टीशन में जो एम्प्लॉय का डेटा होगा उसको ये नेम से शॉर्ट कर देगा एंड then हर एक के ऊपर फिर ये जो Row Number है उसको अप्लाई कर देने वाला है। तो अब इस क्वेरी को एग्जीक्यूट करते हैं। तो देखिएगा सबसे पहले एचआर डिपार्टमेंट था, वन से लेकर फोर तक इसने क्या काम किया, Row Number असाइन कर दिए। फिर IT department में चार एम्प्लॉय थे, उनको भी नाम से शॉर्ट करके फिर एक से चार तक Row Number असाइन कर दिया एंड then फिर सेम इसने सेम काम पेरोल के लिए किया। पेरोल डिपार्टमेंट के जो चारों एम्प्लॉय थे उनके डेटा को एम्प्लॉय नेम के अकॉर्डिंग शॉर्ट किया एंड then फिर उन पर एक Row Number असाइन कर दिया। तो I think आपको ये समझ में आया होगा। तो ये तो था कि Row Number को हम partition by के साथ और बिना partition by के कैसे यूज करते हैं। अब बात कर लेते हैं कि क्या कोई ऐसे रियल लाइफ एग्जांपल है जहाँ पे हमें Row Number की एक्चुअल में, अ, ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसको समझने के लिए हम क्या काम करने वाले हैं, सबसे पहले जो एम्प्लॉइज टेबल का सारा डेटा था उसको डिलीट कर देने वाले हैं। उसके बाद हम क्या काम करेंगे, जो एम्प्लॉइज टेबल है उसमें कुछ डुप्लीकेट डेटा को हम इसमें इंसर्ट करने वाले हैं इंटेंशनली। एंड then फिर हम क्या काम करेंगे, अ, क्योंकि डुप्लीकेट डेटा को हमने एम्प्लॉइज टेबल में इंसर्ट कर दिया, उसके बाद हम row number and partition by clause का यूज करके जो डुप्लीकेट डेटा हमने उसमें इंसर्ट किया उस डुप्लीकेट डेटा को हम टेबल से डिलीट करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा मैं क्या काम करने वाला हूँ, ये कुछ डेटा यहाँ पे इंसर्ट करने वाला हूँ। जैसे कि जेम्स नाम दो बार चला गया, रसूल नाम तीन बार यहाँ पे इंसर्ट कर दिया एंड then जो स्टोक्स नाम है वो चार बार इंसर्ट कर दिया। तो मेरे को क्या काम करना है, डुप्लीकेट रोज करने के बाद, रो डुप्लीकेट रोज को डिलीट करने के बाद मेरा एक्चुअल डेटा ऐसा आना चाहिए, जेम्स की एक एंट्री हो, रसूल की एक एंट्री हो एंड then Stokes की भी एक एंट्री हो। अब क्योंकि ये सारा डेटा डुप्लीकेट है तो यहाँ पे ID, name, department and salary सब कुछ ही यहाँ पे इन लोगों का जितनी भी वैल्यूज थी वो सब डुप्लीकेट है। तो अब हम इसको देखते हैं कि हम इसको कैसे अचीव करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे को क्या काम करना है, सारा डेटा डिलीट करना है एम्प्लॉइज टेबल का, तो मैं इसको ट्रंकेट कर देता हूँ, ठीक है। तो मेरा जो डेटा था यहाँ पे वो सारा का सारा डिलीट हो गया है, ठीक है। तो ट्रंकेट क्या काम करता है, उसमें आप वेयर क्लोज का यूज़ नहीं करते एंड then आप उसको डेटा को फिर से मतलब, अ, क्योंकि क्या होता है आप इसमें वेयर क्लोज का यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। एंड then directly जितना भी डेटा होता है उस टेबल में वो सारा का सारा डिलीट हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ID, name, department and salary. तो अभी जो एम्प्लॉइज टेबल थी उसमें कोई भी डेटा नहीं है, ठीक है। अब मैंने क्या काम किया, डेटा को ट्रंकेट करने के बाद मैं इस एम्प्लॉयज़ टेबल में कुछ डुप्लीकेट रिकॉर्ड को इंसर्ट कर देता हूँ, जैसे कि मैंने आपको वहाँ पे स्क्रीनशॉट में दिखाया था, ठीक है। अब अगर मैं आपको फिर से इस टेबल का डेटा दिखाऊं तो आप देखेंगे अब इसमें कुछ डुप्लीकेट रोज है, ठीक है। तो जैसे कि जेम्स की दो एंट्री है, रसूल की तीन एंट्री है, स्टॉक्स की चार एंट्री। अब मेरे को क्या काम करना है, इनकी जो डुप्लीकेट्स एंट्री है उनको मेरे को डिलीट करना है, ठीक है। अब उनको डिलीट कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे C T common table expression का यूज़ किया है, ठीक है। तो जब भी हम सी टी टेबल बनाते हैं उसको विद क्लोज के साथ लिखते हैं, ठीक है, जो कि मैं आपको अपकमिंग वीडियोज़ में इस टॉपिक को कवर कर दूंगा। तो यहाँ पे मैंने क्या काम किया, पहले बेसिक इनर क्वेरी समझता है। मैंने क्या काम किया, सिलेक्ट स्टार मतलब सारे कॉलम आ जाए, comma row number, row number apply होगा, ओवर किस पे अप्लाई होना है वो partition by आईडी। तो मैंने क्या काम किया, डेटा को आईडी से पार्टीशन कर दिया। जैसे कि यहाँ पे जेम्स नाम की दो आईडी है, मतलब दो लोगों की आईडी वन वन है, ये डुप्लीकेट डेटा है, तो इसके लिए इन दोनों के लिए एक एक, एक सीक्वेंस नंबर जनरेट हो जाएगा वन और टू। जैसे कि यहाँ पे दो आईडी वाले तीन लोग हैं, मतलब इनकी सेम आईडी है तो सेम लोग ही हुए, डेटा डुप्लीकेट हुआ, तो उनको एक नंबर जनरेट कर देगा वन टू एंड थ्री, ठीक है। ऐसे ही जहाँ पे आईडी थ्री है वो चार लोगों की है, तो इनके लिए एक Row Number जनरेट हो जाएगा one two three and four. मैं आपको ये डेटा यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिएगा वन आईडी के लिए जेम्स के लिए वन एंड टू जनरेट कर दिया, रसूल के लिए one two and three and Stokes के लिए one two three and four, ठीक है। अब क्या हुआ, तो जो ये डेटा है मैंने कोबल टेबल एक्सप्रेशन में स्टोर कर लिया, ठीक है। हम क्या काम करते हैं, जो इंस्टांस क्वेरी के रिजल्ट होते हैं उसको वहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। एंड then उस क्वेरी पे आप क्या काम कर सकते हैं, जो सीटीई होती है उस पर आप सिलेक्ट अपडेट डिलीट सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं। तो मैं क्या काम करूंगा, जो मैंने ये बनाया है सीटी, जिसका नाम मैंने दिया है डुप्लीकेट डिलीट डुप्लीकेट सीटी, ठीक है। अब मैं क्या काम करूंगा, इससे वो सारे रिकॉर्ड्स डिलीट कर दूंगा जिनकी आईडी एक से ज़्यादा, क्योंकि जहाँ पे भी आईडी एक से ज़्यादा है वो सारे के सारे डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स है, इसका मतलब वो आईडी हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है। तो मेरे को उन सबको डिलीट करना है जहाँ पे जो Row Number है वो एक से ज़्यादा है। तो देखिएगा मैं इस क्वेरी को यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देता हूँ। तो जैसे मैंने इस क्वेरी को एग्जीक्यूट किया तो वो सारी की सारी रोज मेरे पास डुप्लीकेट रोज थी वो डिलीट हो गई, ठीक है। एक बार फिर से कुछ समराइज कर देता हूँ कि जो ये Row Number थी उसने क्या काम किया था, आईडी के अकॉर्डिंग पार्टीशन बना दिए थे, तो ठीक है। एंड then उनको क्या काम किया, एक एक सीक्वेंस नंबर असाइन कर दिया था हर एक रो को, ठीक है। और फिर हमने क्या काम किया, हमने चेक किया कि जहाँ पे भी जो Row Number है वो एक से ज़्यादा है वो सब डुप्लीकेट रोज है। फिर हमने क्या काम किया, उन सबको वहाँ से एक वेयर क्लोज में कंडीशन देके जहाँ पे Row Number एक से ज़्यादा है उन सब रोज को मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे मैं आपको एम्प्लॉयज़ टेबल का डेटा फिर से दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देखिएगा, अब मेरे पास इस टेबल में सिर्फ तीन ही रिकॉर्ड है, जेम्स, रसूल एंड स्टॉक। तो इसका मतलब क्या है कि जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स थे उन सबको मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया, ठीक है। तो आज की वीडियो में मेरे को Row Number ही समझाना था। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप यूट्यूब पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please like, comment, share and subscribe and hit the bell icon, जिससे कि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आपके लिए कोई वीडियो, वीडियो मिस ना हो। So thank you, let's connect in next video. Bye.